नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को भी इसी तरीके की अपडेट मिलती रहे। सबसे पहली सूचना है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में विद्यार्थी जमीन पर तो धरना प्रदर्शन कर ही रहे हैं, उसके बाद में सोशल मीडिया के माध्यम से भी अपनी बात को उठा रहे हैं। कल विद्यार्थियों ने एक रिकॉर्ड बनाया है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए ट्विटर वार पर लगभग चार लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों ने ट्वीट किया है गृह मंत्री, शिक्षा मंत्री और प्रधानमंत्री को, और उन्होंने अपनी मांग की है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की परीक्षा हुए लगभग आठ महीने हो गए हैं और इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। उसी के बारे में आज के बहुत सारे समाचार पत्रों में ये सूचना छपी हुई है। लिखा है, परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार भर्ती का इंतजार कर रहे युवाओं के ट्वीट मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बधाई देने वालों से अधिक ट्रेंड कर गया। शिवेंद्र प्रताप सिंह और निरंजन सिंह की ओर से ट्विटर पर छेड़े गए इस अभियान ने सोमवार से जोर पकड़ा है और ये अभ्यर्थी ट्विटर के माध्यम से प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री तथा सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि 19 सितंबर को उच्च न्यायालय की लखनऊ बेंच में होने वाली सुनवाई में महाधिवक्ता की उपस्थिति सुनिश्चित कराते हुए सरकार का पक्ष मजबूती से रखें। सरकार न्यायालय के अंतरिम आदेश पर आरक्षित वर्ग के लिए 60 और अनारक्षित वर्ग के लिए पैंसठ फीसदी पासिंग मार्क पर भर्ती अतिशीघ्र पूरी करवा करके शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल लाखों अभ्यर्थियों को मानसिक अवसाद से मुक्त कराएँ। उनहत्तर हजार योग्य शिक्षक लाचार हैशटैग से अभियान चलाया जा रहा है और मंगलवार शाम तक चार लाख दस हजार ट्वीट हो चुके थे। ट्विटर अभियान का नेतृत्व कर रहे निरंजन सिंह ने बताया कि एक ओर सरकार योग्यता की बात कर रही है और दूसरी ओर साठ पैंसठ प्रतिशत अंक पाने के बावजूद भी भर्ती नहीं हो रही है। तो विद्यार्थी अपना एक अभियान चला रहे हैं और इसका कोई ना कोई परिणाम जरूर मिलता है। मैंने अपनी पिछले बहुत सारे वीडियोस में बताया कि आंदोलन और धरना प्रदर्शन का जो परिणाम प्रभाव है वो तत्काल तुरंत भले ही ना दिखे, लेकिन इसका जो परिणाम है, इसका जो प्रभाव है वो दूरगामी होता है और पड़ता ज़रूर है। इसीलिए पिछली डेट पर मजबूर होकर के महाधिवक्ता कोर्ट में आए थे, भले ही दो मिनट के लिए आए हों। अब इस भर्ती की सुनवाई 19 तारीख को होनी है और देखते हैं कि इसका क्या प्रभाव पड़ता है और उम्मीद है कि इसका प्रभाव जरूर पड़ेगा। सरकार भी दबाव में आएगी और जो अधिकारी हैं, विधि अधिकारी, उन पर भी दबाव पड़ेगा। अगली सूचना है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की। बहुत सारे विद्यार्थी इसके बारे में पूछते रहते हैं, सर आजकल एलटी ग्रेड की कोई सूचना नहीं मिल रही है। तो आप लोगों को बता दूं, विद्यार्थी का आज एक दल मिलने जाएगा, मिलने की कोशिश करेगा और अगर, अगर मुलाकात हो पाएगी चेयरमैन से तो ये बात पूछी जाएगी कि एलटी ग्रेड के जो परिणाम है वो कब तक आएगा। वैसे सूत्रों के हवाले से ये सूचना मिल रही है कि एलटी ग्रेड के रिजल्ट की अंतिम तैयारियां चल रही हैं और यह रिजल्ट सितंबर के लास्ट में या 10 तारीख तक आ सकता है।
इसके बाद में अगली सूचना है विश्वविद्यालयों के लिए एक ही एंट्रेंस टेस्ट, मानव संसाधन मंत्रालय का प्रस्ताव नहीं भरने होंगे ढेरों फॉर्म। बारहवीं पास करने के बाद यूजीसी से संबद्ध कॉलेजों में दाखिला लेने के लिए अब अलग अलग फॉर्म भरने की जरूरत नहीं होगी। देश भर के सभी विश्वविद्यालयों और उनसे जुड़े कॉलेजों में एडमिशन के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा। मानव संसाधन मंत्रालय इस प्रस्ताव को जल्द ही अमल में लाएगा। सूत्रों के अनुसार कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के प्रारूप को मंजूरी मिल चुकी है। इसे अंतिम रूप देने के लिए एक हाई लेवल कमेटी गठित होगी। और हाँ, ये अच्छी योजना है क्योंकि विद्यार्थियों को अलग अलग यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम देना होता है, उससे निजात मिलेगी, मुक्ति मिलेगी। और उसके बाद में एक कॉमन काउंसलिंग होगी और उस काउंसलिंग से जो विद्यालय मिलेगा आपके रैंक के अनुसार वो वो विश्वविद्यालय आपको प्रवेश के लिए मिल जाएगा। अगली सूचना है एलआईसी से क्लर्कों की बम्पर भर्ती आ गई है। इसके बारे में मैंने कल एक वीडियो भी बनाया था और आज के समाचार पत्रों में भी ये सूचना छपी हुई है। लिखा असिस्टेंट क्लर्क के सात हज़ार आठ सौ इकहत्तर पद, योग्यता स्नातक है और अधिकतम आयु तीस वर्ष है, एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस के अनुसार है। आवेदन शुल्क पाँच सौ दस रुपये है समान वर्ग के लिए और लास्ट डेट इसकी जो है एक अक्टूबर है। कैसे आवेदन करना है उसके लिए नीचे वेबसाइट दिया हुआ है L I C India dot in, इस पर जाकर के आप लोग क्लर्क के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगली सूचना है एसएससी की। SSC stenographer C and D परीक्षा का जो परिणाम है वो बीस तारीख को आएगा। लिखा कर्मचारी चयन आयोग की ओर से stenographer C and D grade परीक्षा 2019 का परिणाम अब 20 सितंबर को घोषित किया जाएगा। पहले यह परिणाम 17 सितंबर को घोषित किया जाना था। अगली सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ही है। लिखा यूपीपीएससी डाइट को मिले इकहत्तर नए जीव विज्ञान प्रवक्ता। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद इसकी इकाइयों जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था में प्रवक्ता जीव विज्ञान के इकहत्तर पदों पर अंतिम चयन परिणाम घोषित कर दिया गया है। इसमें 35 पद अनारक्षित, 15 पद अनुसूचित जाति, एक पद अनुसूचित जनजाति, 20 पद अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आमंत्रित किया गया है और असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के जो इंटरव्यू है वो भी शुरू हो गए हैं। यहाँ पर दूसरी जो सूचना है वो उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की है और उसमें इसमें लिखा हुआ है कि विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत मंगलवार से दूसरे चरण का अधूरा पड़ा इंटरव्यू फिर से शुरू करा दिया गया है। बारह एवं तेरह सितंबर को स्थगित किया गया इंटरव्यू अब तीस सितंबर एवं एक अक्टूबर को कराया जाएगा। इनमें अर्थशास्त्र, शारीरिक शिक्षा एवं कीट विज्ञान शामिल है। ऐसे में दूसरे चरण की भर्ती प्रक्रिया अब एक अक्टूबर या इसके बाद ही पूरी हो सकेगी। इसके बाद में एक और सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। है बहुत सारे विद्यार्थी इसके बारे में भी पूछते रहते हैं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से पीसीएस 2019 प्री परीक्षा का जो नोटिफिकेशन है वो कब तक आएगा। तो नोटिफिकेशन किसी भी समय आ सकता है। पीसीएस 2019 का नोटिफिकेशन या तो सितंबर के लास्ट में आएगा या 10 जुलाई के पहले पहले।
माफ़ कीजिएगा, दस अक्टूबर के पहले पहले। तो एक एक तारीख से लेकर के दस अक्टूबर के बीच में पीसीएस 2019 प्री का नोटिफिकेशन आ सकता है। पदों की संख्या लगभग साढ़े चार सौ या पाँच सौ है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।